Assalamualaikum students आज हम 7th class computer का chapter number 2 start करने जा रहे हैं जिसका नाह है introduction to software आज हम पढ़ेंगे कि software क्या होता है chapter number 1 में हमने पढ़ा था कि computer के बारे में पढ़ा था computer क्या होता है आज हम पढ़ेंगे कि computer के अंदर जो चल रहे software होते हैं वो क्या होते हैं और वो किस हाथ तक हमारे computer के लिए मुफीद होते हैं ठीक है तो start करते हैं हम definition से software क्या होता है set of instruction given to computer to perform a specific task हदायात का वो set वो मजमूआ जो computer को दिया जाता है कि वो एक हास काम को सरणजाम दे अब ऐसा तो नहीं होता कि हम अपने computer को बोल के कहें के फलागाम कर दो और वो फलागाम कर दे अगर हम उसे कहें कि आप folder को open कर दे तो वो folder को कभी भी open नहीं करेगा ऐसा कभी भी नहीं होगा तो हमें अपने computer को एक हदायात का set देना पड़ता है जिसके against वो काम करके हमारे उस काम को perform कर देता है उस specific काम को सरणजाम दे देता है तो ऐसा set जो हम computer को provide करते हैं ताके वो हमारा मक्सूस काम कर दे उसे हम कहते हैं कि वो हमारा software होता है आगे हम बढ़ते हैं अपने software की types की तरफ हमारे software की दो types होती है एक application software होता है और एक system software होता है application software हमारा क्या होता है which controls overall functions of computer example windows जो हमारे computer के तमाम programs को तमाम functions को control करता है उसे हम कहते हैं कि ये हमारा application software है इसकी मिसाल है कि windows computer में जब तक हम window न करने ले जब तक हमारे computer के अंदर windows program को हम install न करने तब तक हमारा computer properly नहीं चल सकता properly running condition में नहीं आता इसलिए computer को running condition में लाने के लिए सबसे basic step होता है उसकी windows को install करना और उस windows को हम application software का नाम देते हैं दूसरी जो हमारे पास type है software की वह है system software जो हमें application software के इंस्टाल करने के फोरण बाद इसकी जरूरत पढ़ती है इसकी example आपको मैं बताओं तो वह हमारे पास है drivers definition पढ़ते है control operations of computer hardware computer के जितने भी hardware components हैं उनके operations को control करता है आपका system software इसकी example है जी device drivers जैसे के एक हम example ले लेते हैं hardware की आपका एक printer है जो आपके computer के साथ अटैच होता है तो जब तक आपके computer के अंदर printer के drivers मुझूद नहीं होते तब तक आपका printer आपको कोई भी मुफीद काम या जो का printing करना प्रिंटर का काम है आपको print नहीं देगा जब तक उसके अंदर printer के drivers मुझूद नहीं होंगे तो अब basically जो system software है वो आपके computer को बताता है कि आपने hardware के साथ किस तरह interact करना है जैसे कि आपके drivers हैं तो drivers आपके computer को बताएंगे कि आपने printer के साथ किस तरह interact करना है वो क्या बनेंगे एक environment create करेंगे उस device के लिए ताके वो computer के साथ interact कर सके आगे बढ़ते हैं कुछ हमारे important definitions हैं इनको करते हैं सबसे पहली definition हमारे पास device drivers हैं अभी थोड़ी देर पहले आपको मैंने बताया इसकी definition पढ़ते हैं यह हमारे computer को हमारे operating system को बताता है कि हमने hardware के साथ interact कैसे करना है कोई भी external hard drive कोई भी हमने sorry hardware हमने कोई भी अपने computer के साथ attach किया है तो उसके साथ interact कैसे करना है यह device driver का काम है कि वो external hardware के लिए एक environment create करता है और इसे computer के operating system के साथ interact करवाता है आगे बढ़ते हैं students utility programs हमारे पास आ जाते हैं allows users to maintain and analyze the computer example windows explorer जैसे कि हमारे computer के अंदर windows explorer एक software है वो हमें इस काबिल बनाता है कि हम अपने computer को analyze कर सके configure कर सके means कि हम खोल के अपनी my computer को अगर हम खोलते हैं तो वहां पे हमारे पास local disk c d e तमाम हमारी जितनी भी divisions होती है memory की वह वहां पे पड़ी होती है हम उन्हें check कर सकते हैं हम उन्हें analyze कर सकते हैं या उनको delete करना या कुछ भी करना ये सारा हमें allow करता है हमारे utility programs ठीक है आगे बढ़ते हैं हम अपने file manager की तरफ file manager क्या होता है help users to locate, copy, rename and delete files इसका simple सा काम है इससे आप अपने computer के अंदर मजूद जितनी भी files हैं उनको search भी कर सकते हैं या किसी एक specific file को search भी कर सकते हैं या आप उसे copy करके एक folder में से दूसरे folder में भी ले जा सकते हैं या फिर आप उसे delete भी कर सकते हैं तो ये तीन चार functions हैं ये हमारे file manager हमें allow करता है कि हम इसे perform करें आगे बढ़ते हैं हम अपने image viewer की तरफ तो image viewer नाम से जाहिर है कि ये हमें allow करता है कि हम अपने computer के अंदर मजूद किसी भी graphical image को देख सकें हमारे computer के अंदर जितने भी तस्वीरे मजूद हैं वह वो किसी भी type की हो JPG form में हो JPG हो या PNG form में किसी भी form में हो तो image viewer हमें allow करता है image viewer एक ऐसा software है जो हमें उन तस्वीरों को दिखाता है अगर image viewer हमारे system के अंदर मुझूद ना हो तो हम तस्वीरों को ना देख सकें आगे बड़े students हमारे पास आ जाते हैं इसके बाद application software application software कोन से होते हैं application software को पढ़ते हैं enable user to do specific work example अब application software ऐसे software है जो already आपके computer के अंदर मुझूद नहीं होते जिनको आपने install करना पड़ता है अपनी जरूरियात के मताबिक जो इनकी example लें तो जैसे आप computer के अंदर Microsoft Office को यूज करते हैं जिसमें MS Word मुझूद होता है MS Excel और मुफलिफ चीज़ें इसकी मुझूद होती है तो इसे हमने अपनी जरूरत के मताबिक अपने computer के अंदर install करना होता है अगर हमें जरूरत नहीं है तो हम इसे install नहीं कर सकते अगर हमने documents की amendment करनी है तो फिर हम इसे install कर सकते हैं और अपने documents को create कर सकते हैं delete कर सकते हैं उसमें changing और amendments ही कर सकते हैं इसके बाद आगे बढ़ते हैं students इसकी हमारे पास application software की तीन tayप आजाती है उसमें पहली हमारे पास है legislative software entertainment software ऐसा software होता है जिसके entertainment हम just for fun ऐसे software को install करते हैं उसमें हमारे पास game भी आजाती है हमारे पास painting software भी आजाते हैं और इसी तरह video software जो videos को play करते हैं तो इस तरह के सारे software हमारे entertainment software के जमरे में आएंगे दूसरी जो इसकी type है वो है हमारे पास productivity software, productivity software ऐसा होता है कि जो हमारे लिए बहुत useful होता है जिसे use करके हम किसी ना किसी चीज की हम यूँ कह सकते हैं कि कोई भी चीज प्रोवाइड करना या किसी भी चीज की establishment करना या किसी चीज को मजीद बेखतर बनाने के लिए हम जो software यूज करते हैं वो होते हैं हमारे productivity software आगे बढ़ते हैं हम students educational software की तरह educational software नाम से वाजिया है कि educational software हम अपनी तालीमी सरगर्मियों के लिए use करते हैं ऐसे तमाम software जो हमें हमें हमारी तालीमी सरगर्मियों के लिए इस्तमाल करने पड़ते हैं और तालीमी सरगर्मियों में हमें मदद देते हैं SS Software को हम Educational Software कहते हैं इसकी example ले तो हमें PDF Reader होते हैं हमारे पास WPS Office Software होते हैं और इसी तरह हमारे Study से Related, Education से Related जितने भी Software आते हैं वो Educational Software के जमरे में आते हैं तो यह था Student 7th Class Computer का Lecture No.1 इंशाला अगले Lecture में दुबारा मिलेंगे तब तक के लिए शुक्रिया